प्रदान मंत्री नरेद्र मुदी के एक वर्ष की कारेकाल पूर्ण होने पर उनकी उपलब्दियों को बताने भाजपा कार्याले में प्रेस्वारता रखी गई जिसमें राजिसवा सांसद वा भाजपा की राष्टी महामंत्री सरोज पांडे सांसद संतोष पांडे भाजपा जिला अध्यक्ष मदुशुदा नियादव लेलाराम भोजवानी असोक सर्मा खूपचन पारत शोबा सोनी रेखा मिस्राम उपस्तित रहे जिन एक्स टीवी के लिए राजनन गाहों से सुरेंद गुपता के रिपोर्ट और चत्रिसगड़ की सरकार की मुख्यमंत्री ने उस विशय पर उन्होंने विधयक का विरोध करते हुए सदन में विरोध पारिद करके भीज़ा जबकि उनकी ही नेता ने इस विशय पर कप देश के नागरीकों के समर्थन से हमने पहला चरण बहुत सफलता से पूरा किया तीसरे चरण के हम अंतिन दौर में एक चरण के बाद हम इस कोरोना की महामारी से निकल जाए अभी थोड़ा लोगों को लग रहा है कि घटना क्रम बढ़ रही और ये दौर आना था तीसरे पक्ष में ये घटना क्रम घटित होगा ये विशेस पश्ट था इसलिए इस समय पर सबसे जादा सचेद रहने की जरूरत और हम चौथे चरण में प्रवेश करते करते हम पार हो जाएंगे जिस मजबूती के साथ इस वैश्विक महामारी के समय पर देश के प्रधा मंत्री जी का ये कदब हम लोगों को इस वैश्विक महामारे से बहार दिकालने में सहायव हो जो घटना क्रम अभी आपके ये सब योश्णा हैं आपके हां पर इसके पूरों में बाकी वक्ताओं ने भी बताई होंगी मैं इसका है कि आपको डिटेल दे रही हूँ हूँ इ कि उन व्योजनाओं में और क्या पहतर किया जा सकता है इस द्रिश्टी कौन से नगर के सिच्छावीर दूसरी हेमनता मोहवे जी डॉक्टर आमस अब्रहाम जी जुडिश्यर एकाउंटिबिलिटी के द्रिश्टी कौन से द्रेक्टर बकित साथ गाजी साहब से पूलागा साथ ही आशानागर में धानमंत्री योजना के पिराहियों से जाकर के संपत किया गया आद एक अवचारिक सुर्वात इस जन संपत अभियान का शॉक्षल दिश्टेंसी को ध्यान में रखते हुए यहां बारब किया गया जहनेवाद देना क्या होगा सुसरी सुरेश कि अवचारिक नम के हमारे में अंतर्व को सुर्टार करते हुए और इस जन संपत का भियान का एक मवचारिक सुर्वात यहां पर हुए हैं मैं उनसे डिविजन करेंगा कि एक बस की जो सरकार की सरकार की प्लग्दियां उन बातों पर आप लोगों से चप्चा करेंगे भारती जन्ता पार्टी के जिनात्रिक्षी में बहुत बिस्कित तौर पर नकाश डाला था केट्र में 2014 में भारती जन्ता पार्टी की सरकार था हुए 2014 के पहले जब कॉंग्रेस पार्टी थी तो उस समय आपको और जब तक उपर से उन्हें संकेत नहीं होता था कोई नेड़न हो नहीं करें पुरी देश में लगाता रोज जब संसत चलती थी तो संसत चलते में बोज एक नया गोटाना सामने आदा था लेकिन 2014 में भारती जन्ता पार्टी कोन बहुमत के साथ में सरकार गना देश में प्रधार्मत्री नले तुमोदी जी ने कमान को सभाला पुरा देश का परिदिश्य बदल लिया शुरुवात हुई स्वक्षता थी और उस समें लोग कही पार नजाद रहा थी शौचाले के बनाने की बाड़ों को मुझे आज भी याद है कि उस सभी कॉंग्रेस के एक प्रेता ने क्वीट किया कि आपको प्रधान नंद्री देश की जन्ता ने शौचाले बनाने के लिए नहीं पढ़ाए रहाए लेकिन अगर आज के इस महावारी के समय पर उस शौचाले और इस मार तीन सौचाले सीटों से पहने से जादा सीटों से पार्टी चुदाव जीतकर और चन्ता के आशिरवाद से फिरसे देश के प्रधान मुत्री बदपर ओधी जी आ एक साल सरकार में जो किया एसे निट है जो कही बर्षों से रंबी थी जीनियों हो जाना जाहित था लेकिन कुछ बोटों की राजनी थी कि भीट जड़ने और कुछ भी करने की मन शाही नहीं जजबा ही नहीं थी देश की दोनों सदम भी पहुमत से नहीं बब्कि बोट पहुमत से विशे पारिथ कि जहां बलिदान हुए मुखर्ची वो कश्मीर हमारा है कश्मीर को भारत का अविभाग अंग बदाय रखने के लिए अपना बलिदान दिया भारती जत्ता पढ़ा वो देश नीमिता तीन तलाग कर वोट की राजनीती तो